Welcome to students, unique rankers में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर बात करने वाले हैं। तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, मैं सबसे पहले ही बता देता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है प्लीज़, आप सभी के सपोर्ट की ज़रूरत है मेरे को। तो जितने भी स्टूडेंट्स नए आ रहे हैं हमारे चैनल पे, तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे बहुत ही हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन सब वो मिलती है। तो चलो बात करते हैं आज की इस वीडियो के अंदर हम किन किन टॉपिक्स के ऊपर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले वाला टॉपिक होएगा हमारा एडमिट कार्ड रिलेटेड, क्यों एडमिट कार्ड कब तक रिलीज होने वाला है। सेकंड हमारा करेक्शन विंडो रिगार्डिंग, तो इससे पहले मैंने इससे पे एक वीडियो पूरी बनाई हुई है, डेडिकेटेड वीडियो, लेकिन इसके अंदर मैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें डिस्कशन करने वाला हूँ, जहाँ पे कमेंट्स बहुत ज़्यादा आए हूँ स्टूडेंट्स, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ने उस वीडियो पे बहुत सारे कमेंट्स किए हुए हैं कि हमारी ये, ये प्रॉब्लम से वो क्रिएट हो रही है, ठीक है। और लास्ट में हम बात करेंगे यहाँ पे 75% क्राइटेरिया के ऊपर कि इसके रिगार्डिंग क्या एक्शन से वो लिए जाएंगे, क्या एक्शन लिए जा रहे हैं, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे एडमिट कार्ड रिलेटेड, तो एडमिट कार्ड कब तक रिलीज होने वाला है, तो यहाँ पे साफ-साफ इन्होंने जब नोटिस जारी किया था यहाँ पे मेंशन किया है कि यहाँ पे थर्ड वीक ऑफ जनवरी के अंदर आपका एडमिट कार्ड है वो रिलीज हो जाएगा। लेकिन काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स इस इंतज़ार में अभी भी कि हमारा जो एग्जाम्स है वो पोस्टपोन होगा, एग्जाम की डेट्स है वो आगे की जाएगी। लेकिन मैं आप सभी को बता दूँ कि अभी तक इसके रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन वगैरह नहीं आई है कि एग्जाम्स पोस्टपोन होगा या फिर नहीं होगा, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन है जो आपकी जेईई मेंस की है वो आप यहाँ पे देख सकते हो कि 15 दिसंबर से स्टार्ट हुई थी और यहाँ पे जो लास्ट डेट ऑफ सक्सेसफुल जो पेमेंट्स का जो यहाँ प्रोसीजर दिया हुआ है वो 12 तारीख का वो दिया हुआ है। तो मतलब 12 तारीख को आपकी रजिस्ट्रेशन है वो जेईई मेंस 2023 की वो ख़त्म है वो हो जाएगी। तो उसके बाद ही आपका जो एडमिट कार्ड वगैरह रिलीज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो मतलब आज से 2 या 3 दिन बाद आपकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी। जिन स्टूडेंट्स ने अपनी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं की है तो जल्दी जाइए अपनी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लीजिए, फीस वगैरह सब कुछ सबमिट कर लीजिए, ठीक है। और क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स इस इंतज़ार में, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स से मिस्टेक्स वगैरह हो गई है, तो उनके रिगार्डिंग भी मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराऊंगा, वो वीडियो के थोड़े आगे जाके आपको पता चल जाएगा, ठीक है। फिलहाल अगर हम बात करें एडमिट कार्ड की, तो यहाँ पे थर्ड वीक ऑफ जनवरी के अंदर कहा हुआ है, अगर एग्जाम डेट्स हमारी 24 ही रही, मतलब एग्जाम डेट्स पोस्टपोन नहीं होती है, तो 24 तारीख से हमारे एग्जाम से वो स्टार्ट हो जाएंगे। और जो अगर एडमिट कार्ड की अगर हम बात करें तो एडमिट कार्ड आपके 5 दिन पहले वो अनाउंसमेंट वो किए जाएंगे। तो मतलब तकरीबन आप ये मान के चलिए कि आपके जो एडमिट कार्ड है वो 19 तारीख या 20 तारीख को रिलीज़ है वो हो जाएंगे। और मोस्ट प्रोबेबिलिटी यही सिचुएशन है, 19 या 20 के बीच में आपको अपने एडमिट कार्ड्स अवेलेबल है वो हो जाएंगे। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर जो है करेक्शन रिगार्डिंग। तो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत में है, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा क्वेरीज है वो इससे रिगार्डिंग आई है कि सर हमने एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर हमारे सिग्नेचर गलत हो गए हैं, हमारी फ़ोटो अपलोड गलत हो गई है, हमने एड्रेस गलत भर दिया है, हमारा पिन कोड वगैरह वो एंटर गलत हो गया है। तो इनसे रिगार्डिंग मैं आपको बता दूं कि करेक्शन फैसिलिटीज़ है फिलहाल तो एनटीए वालों ने साफ मना कर दिया है कि आपको करेक्शन करने का मौका नहीं दिया जाएगा, अपना एप्लीकेशन फॉर्म है उसे केयरफुली फिल करें, ठीक है।
लेकिन मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाई थी उसके अंदर मैंने काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को बताया भी था कि अगर बाई चांसली आपसे कोई मिस्टेक्स हो गई है और आपने अभी तक अपनी फ़ीस सबमिट नहीं की है तो आप उसे करेक्शंस कर सकते हो। लेकिन जिन स्टूडेंट्स ने फ़ीस सबमिट कर दी है अपनी और उसके बाद उनको पता चला है कि हमने एप्लीकेशन फॉर्म में ये मिस्टेक्स हमसे हो गई है, तो उनके लिए क्या चीज़ें हो सकती है। तो सबसे पहले ये कि अगर जैसे रजिस्ट्रेशन से हमारी बारह तारीख को ख़त्म हो जाएगी तो तेरह से लेके पंद्रह तारीख तक में भी आपको यहाँ पर करेक्शन फैसिलिटीज़ अवेलेबल कराई जाएगी और ये पूरे चांसेस है करवाया जाएगा। हर साल भी ऐसे ही होता है, पहले करेक्शन फैसिलिटीज़ नहीं देते हैं फिर बाद में ये दे देते हैं दो दिन का या फिर एक दिन का। मैक्सिमम आप मान के चलिए आपको एक से दो दिन का टाइम तो ज़रूर दिया जाएगा करेक्शन करने का, ठीक है। तो ध्यान रखिए, आप हमारे चैनल पे एक्टिव रहिए, जैसे ही करेक्शन विंडो ओपन होगी आप सभी को मैं इन्फॉर्म कर दूंगा और जल्दी से जाके अपनी करेक्शन से वो कर लेना है। ज़्यादा टाइम एनटीए वाले नहीं देने वाले हैं क्योंकि इतना टाइम इनके पास है नहीं, ठीक है। उसके बाद आपका उन्नीस तारीख से आपके एडमिट कार्ड या उन्नीस या बीस तारीख को आपके एडमिट कार्ड्स वगैरह रिलीज, रिलीज वो कर दिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें अभी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है सेवेंटी फाइव परसेंट क्राइटेरिया को लेके, तो दस तारीख को यहाँ पे हाई कोर्ट के अंदर इसके ऊपर जो सुनवाई होने वाली है। काफ़ी ज़्यादा एमपीज है जिन्होंने इससे रिगार्डिंग जो अगर हम बात करें एमपी के जो वहाँ पे सीएम है उन्होंने भी इसके रिगार्डिंग और पिटीशन है वो जारी किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे रिलैक्सेशन से आपको सेवेंटी फाइव परसेंट क्राइटेरिया से रिलैक्सेशन से वो ज़रूर मिलने वाला है और पूरे चांसेस है, ये तो मैंने आपको पहले बता दिया था। अभी नहीं तो आपको एक महीने बाद इसके बारे में अपडेट मिल जाएगी कि सेवेंटी फाइव परसेंट क्राइटेरिया है वो जेईई मेंस के एग्जाम से मतलब आपको जो एडमिशन रिगार्डिंग है उससे हटा दिया गया है। मतलब जेईई मेंस एग्जाम्स के अंदर तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट क्राइटेरिया वैसे भी ज़रूरत नहीं है, आप एग्जाम्स दे सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें उसके बाद जो एडमिशन की बात आती है तब आपको सेवेंटी फाइव परसेंट क्राइटेरिया की ज़रूरत पड़ती है, तो वहां से भी सेवेंटी फाइव परसेंट criteria remove कर दिया जाएगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम्स वगैरह नहीं आने वाली है। तो I hope आप सभी को मेरी सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी। अगर हम बात करें एडमिट कार्ड रिगार्डिंग, तो एडमिट कार्ड है वो आपके उन्नीस या बीस जनवरी से आपके रिलीज कर दिए जाएंगे, पूरे चांसेस है अगर डेट्स वगैरह चेंज नहीं हुई तो, ठीक है। क्योंकि आप सभी को भी पता है कि एनटीए वालों ने एक नोटिस और जारी किया हुआ है, उसके अंदर इन्होंने कुछ कैरी डेट्स वो रखी हुई है, दो तीन चार तारीख है वो उन्होंने कैरी करके रखी है। अगर कुछ डेट्स वो आगे बढ़ाएं, एक या दो दिन आगे बढ़ाते हैं तो उसके हिसाब से एडमिट कार्ड है वो आगे पीछे हो सकता है। फिलहाल अगर सेम डेट रहती है तो उन्नीस से बीस तारीख को आपको अपने एडमिट कार्ड से अवेलेबल्स हो जाएंगे। उसके बाद अगर बात करें करेक्शंस के रिगार्डिंग, बता दिया है कि करेक्शन फैसिलिटीज़ अगर आपको दी जाएगी तो ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा, एक या दो दिन का टाइम दिया जाएगा। तो ध्यान रखना है, हमारे चैनल पे एक्टिव रहिए, आपको कोई भी जैसी अपडेट्स मिलेगी आप सभी को मिल जाएगी और आप जल्दी से जाके अपनी करेक्शंस वगैरह कर लेना है। और सेवेंटी फाइव परसेंट क्राइटेरिया दस तारीख को इसके बारे में जो हाई कोर्ट के अंदर पिटिशन होगी उसके बाद ही पता चलेगा भी आगे क्या प्रोसीजर होने वाला है। बाकी बहुत ज़्यादा ट्विटर्स पे और काफ़ी जगह इस चीज़ से रिगार्डिंग बातें हो रही है, काफ़ी ज़्यादा मिनिस्ट्री इसके रिगार्डिंग बातें कर रहे हैं कि ये सेवेंटी फाइव परसेंट क्राइटेरिया रिमूव कर दिया जाए और ये होगा ही ज़रूर, ठीक है।
तो आप ये 75% क्राइटेरिया को एक बार छोड़ दीजिए, अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन कीजिए, जो रिवीजन करनी है रिवीजन कीजिए, क्योंकि ज़्यादा टाइम अभी आपके पास नहीं बचा हुआ है, ठीक है। तो thank you, keep learning and keep watching my channel. इसी तरह हमारे चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए प्लीज़, आप सभी के सपोर्ट की ज़रूरत है। वीडियो को लाइक करके जरूर जाना है, ठीक है। तो thank you, keep learning and keep watching my channel.